हाल ही में बॉलीवुड एक्टर Sushant Singh Rajput ने मौत को गले लगा लिया। टीवी एक्टर के तौर पर अपना सफ़र शुरू करने वाले सुशांत ने काय पो छे, केदारनाथ, सोन चिरैया, छिछोरे जैसी मूवी में काम किया और आने वाले दिनों में सुशांत की मूवी दिल बेचारा रिलीज़ होने वाली है। लेकिन इसके पहले ही सुशांत ने अपने बांद्रा स्थित फ्लैट में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। सुशांत की आत्महत्या के कारणों का पता नहीं चला है, लेकिन ऐसा कई बार होता है कि सब कुछ होते हुए भी इंसान के पास कुछ ऐसा नहीं होता जिसकी उसे सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है और यही उसकी मौत की वजह बन जाता है। सुशांत के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ और सुशांत के अलावा और भी कई बॉलीवुड एक्टर एक्ट्रेस ऐसे हैं जिन्होंने इन्हीं कारणों की वजह से पहले भी मौत को गले लगाया है। आज हम आपको ऐसे ही बॉलीवुड के एक्टर और एक्ट्रेस के बारे में बताते हैं जिन्होंने पैसा और फेम दोनों होने के बावजूद भी डिप्रेशन में आकर सुसाइड कर अपना जीवन खत्म कर लिया। मशहूर टीवी शो बालिका वधू के आनंदी यानी कि प्रत्युषा बनर्जी को कौन नहीं जानता, लेकिन प्रत्युषा ने अपनी ज़िंदगी से परेशान होकर 1 अप्रैल 2016 को अचानक से सुसाइड कर लिया। जब उनकी बॉडी को देखा गया तो उस पर चोट के निशान मिले, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट में फांसी लगाने की वजह से उनकी मौत होने का कारण बताया गया। अपने करियर में प्रत्युषा ने रक्त संबंध, बालिका वधू, बिग बॉस, गुलमोहर ग्रांड, ससुराल सिमर का जैसे कई टीवी शोज में अपना बेहतरीन अभिनय दिखाया। प्रत्युषा की मौत के पीछे उनके बॉयफ्रेंड राहुल राज सिंह को बताया गया था, क्योंकि सुसाइड के पहले प्रत्युषा ने सोशल मीडिया पर अपनी आखिरी पोस्ट में जो बात लिखी थी वो चौंकाने वाली थी। प्रत्युषा ने एक गाने की लाइन लिखी थी जो कि थी कि मर के भी माही तो उसे मुँह न मोड़ना, और इसकी वजह से प्रत्युषा की मौत के पीछे की वजह उनके बॉयफ्रेंड को माना जा रहा था। उनके खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई, लेकिन इस शिकायत का कोई हल निकलकर सामने नहीं आया। रामगोपाल वर्मा डायरेक्टेड मूवी निशब्द से अमिताभ बच्चन के साथ बॉलीवुड में डेब्यू करने वाली जिया खान ने भी 25 साल की उम्र में मौत को गले लगा लिया। उन्होंने सुसाइड किया था। अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में चल रही परेशानियों से डिप्रेशन में आकर जिया ने ये कदम उठाया और 3 जून 2013 को उनकी बॉडी उनके मुंबई स्थित फ्लैट में मिली। छानबीन के बाद जिया के फ्लैट से छः पन्ने का सुसाइड नोट भी बरामद किया गया, जिसमें उन्होंने अपनी तमाम परेशानियों का जिक्र किया था। जिया आदित्य पंचोली के बेटे सूरज पंचोली के साथ रिलेशनशिप में थी और उनकी मौत के बाद सूरज पंचोली से पूछताछ भी की गई। ये मामला अभी भी कोर्ट में चल रहा है।
फ़ेमस मॉडल और एक्टर कुशल पंजाबी से सभी परिचित हैं। मॉडलिंग के बाद कुशल ने एक्टिंग में अपना हाथ आजमाया और अपने करियर में 20 से ज़्यादा टीवी शोज़ किए, जिनमें कभी हाँ कभी ना, गुटरगू, दिल मांगे मोर जैसे टीवी सीरियल्स शामिल हैं। फ़िल्मों की बात करें तो काल, लक्ष्य और दे दनादन गोल जैसी मूवीज़ में भी कुशल बेहतरीन एक्टिंग के लिए जाने जाते हैं। 1997 में आए एल्बम दीवाने तो दीवाने हैं से कुशल ने बहुत पॉपुलैरिटी गेन की। उसके बाद एक, इसके बाद एक के बाद एक उन्होंने कई सारे प्रोजेक्ट किए। सुसाइड करने से पहले कुशल काफ़ी दिनों से डिप्रेशन में चल रहे थे। इसके लिए वो मेडिकल हेल्प भी ले रहे थे, लेकिन वो खुद को नहीं संभाल पाए और 26 दिसंबर 2019 को वो अपने घर में फांसी पर लटके हुए मिले। सितारों की इस चमकती दुनिया में सिर्फ ये तीन या चार कलाकार नहीं हैं जिन्होंने डिप्रेशन में आकर या अपने प्रोफेशनल या पर्सनल लाइफ से जुड़ी समस्याओं के चलते मौत को गले लगाया। ऐसे और भी कई एक्टर एक्ट्रेस हैं जिन्होंने परेशान होकर सुसाइड अटैम्प्ट किया, जिनमें गुरुदत्त, कुलदीप रंधावा, सिल्क स्मिता और हैट्रिक हीरो उदय किरण जैसे नाम भी शामिल हैं। और इनके अलावा और भी कई सेलिब्रिटीज़ ऐसी हैं जिन्होंने कभी ना कभी परेशान होकर ये कदम उठाया होगा। लेकिन आज हम आपसे यही कहेंगे कि परेशानियां और उतार चढ़ाव जीवन का हिस्सा है जो सबके साथ होता है। इनसे परेशान होकर आत्महत्या जैसा कदम उठाने से बेहतर है कि आप अपने परिचितों से, अपने दोस्तों से, अपने घर वालों से बात करें, परेशानी को साझा करें, ज़रूरत पड़े तो मेडिकल हेल्प लें, लेकिन इस तरह का कदम ना उठाएं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.